हेलो स्ट्रेंट्स मैं डॉक्टर के जिन्द प्रोहिट और यह मेरा रेडियस उफ करवेचर पर तीसरा वीडियो है इससे पहले मैं दो वीडियो अलड़ी अप्लोड कर चुका हूँ जिसमें मैंना बैसिक कंसेट आप रेडियस उफ करवेचर बताया था उसके बाद जो मेरा सेकेंड पार्ट ता जिसमें मैंने एस्ट्रोइड और पेराबोला पे एक क्षिन लिया था पराबोला और पेक्रशन बताया था आपको कि कैसे पहाँ प्रूव करते हैं नाव मैं आज बताने वाला हूं आपको की इलिप्स पर बैस क्षिन जो बहुत इंबर्टन क्रिशन एक्जाम में पूछा जाता है, so student अगर मेरे वीडियोस बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो please आप मेरा जो चैनल उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, so that कि आपको आने वाले जो नोटिफिकेशन सो मिलते रहें और लाइक जरूर करें, क्योंकि हम जो टीचर हैं, ती मेनाज से वीडियो बनाते हैं, तो हमारी एकी एक्षपेटेशन रहती है कि आप लाइक करें, so that कि मुझे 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 थोड़ा में तो मुटिवेशन फिल करूं और मैं आगे आप भी बहुर अच्छा और आपके लिए important content लेकिया हूँ, so इसलोट यहाँ पर आइटे बारा, यहाँ पर मेरे पुराने वीडियो सा आप देख सकते हैं, so देखें आप यहाँ पर बूल रहा है कि at any point P of the ellipse x square upon a square plus y square upon b square is equal to 1, आपको एप्रूव करना है कि rho is equal to a square sin square d plus basis b square cos square t power 3 by 2 upon a b, second part देखा है a square b square upon p cube where p is the length of perpendicular drawn from the center on the tangent at p, third proof बोल रहा है, rho is equal to cd cube upon a b where cp and cd the pair of conjugate diameters and d देखा है a b power 2 by 3 rho 1 power 2 by 3 plus rho 2 power 2 by 3 is equal to a square b square where rho 1 and rho 2 are the radius of curvature at the end of extremities of the conjugate diameters so student exam में ये तीन question है या तो exam में ये question पूचा जाएगा इन दोनों के साथ या फिर exam में ये पूचा जाएगा या फिर exam में ये पूचा जाएगा तो ये तीन question को मैं एक में मिक्स करके बता रहा हूँ है ना, मैं one by one बता हूँँ आपको बिल्कूर टेंशन नहीं के ज़रूत नहीं आपको समझ में आएगा तो देखिए आप लोग कैसे करेंगे इसको आप यहाँ पे इसके parametric coordinate क्या होता है x is equal to a cos t and y is equal to यहाँ पे क्या होता है a b sin t तो देखो आप यह ultimately parametric coordinate क्या होता है x dash square, y dash square power 3 by 2, x dash y double dash, y dash x double dash होता है so यहाँ पे जो x dash हो कैसे निकालते है different x dash का मतब डेरिवेट है with respect to t so यह आएगा minus का a sin t now double dash करेंगे हम तो इसको एको बाद differentiate करेंगे तो यह आएगा a cos t now y dash तो यह आएगा b cos t और इसको में एको बाद differentiate करेंगे तो यह आएगा minus का b sin t student इसकी value उठाके हम यहाँ रखेंगे तो rho is equal to x dash का square इसका square करेंगे तो यह आएगा a square sin square t plus y dash का square इसका square करेंगे तो यह आएगा b square sin square t cos square sorry cos square t power 3 by 2 x dash y double dash इननों को multiply करेंगे हम तो यह आएगा आपके पास minus minus plus a b sin square t minus this into this तो minus minus वापिस plus हो जाएगा तो यह आएगा a b cos square t now a b common निकालेंगे तो sin square plus cos square कितना हो जाएगा 1 तो हमारे पास जो value आएगी वो आएगी a square sin square t plus b square cos square t power 3 by 2 upon a b यह इसका answer आएगा तो यह first part तो आपको बहुत easily समझ में आ गया अब second part देखिया आप इस second part कैसे हम प्रू करते है so second part बोल किया रहा है यहाँ पर यह समझने के जरूत है कि a square b square upon p q where p is the length of perpendicular draw from the center at the tangent at p तो student इमें आपको थोड़ा बता दूँ डाग्राम यहाँ समझना पड़ेगा यह हमारे पास ellipse है यह हमारे पास ellipse है और यहाँ पर हमने एक tangent कीच रखी है यह point है a cos t koma b sin t और इसके पर हमने एक perpendicular ड़ला और यह जो p है यह इसकी length है और इस point पर जो radius of curvature rho है तो आपको यह prove करना है कि rho is equal to a square b square upon p cube होगा है तो आपको इस perpendicular length यह center से यह 0 0 से perpendicular ड़ला रखा है तो इसका और radius of curvature के बीच में relation निकालना है तो सबसे पहले student क्या करेंगे हमें point यह पता है अगर हम इस tangent की equation निकाले तो हमारा काम हो जाएगा तो सबसे पहले equation of the tangent at p यह पॉइनद पे पाइंट ले ले लिजए अब इस क्या होता है x x1 upon a square प्लस y y1 upon b square यह tangent की equation होती है क्या होती x x1 upon a square प्लस y y1 upon b square जहाँ पे x1 कॉन सा point है a cost सी और y1 कॉन सा point है a b 없다 तो यह point उठाके रखेंगे हम, तो यह आएगा आपके पास x upon a square, यह रखेंगे a cos t plus y upon b square, यह आएगा आपके पास b sin t is equal to 1, मैं यहाँ रखूंगा a cos t, b sin t, right, तो point रख दिया हमने यहाँ पे, now क्या करेंगे, is equal to 1, यह a से cancel हो गया, b से b cancel हो गया, तो यहाँ से हमारे पास इस diagram को थोड़ा सा डंक से बना रहा हूँ, तो student हमारे पास, यह जो point है, यह point ही रहे गया, और यह हमारी length है, और इस line की जो tangent है, यह वाली line को मैं यह बना रहा हूँ, right, तो इसकी जो equation है, वो कितनी है, cos t upon a into x, sin t upon b, y is equal to 1, और यह जो point दे रखा है, यह 0,0 है, मैंने इस diagram को यूँ बना दिया, right, अब मुझे यह p निकालना है, radius of curve, चार रो तो मेरे पास निकली हुई है, रो तो पता है, अब मुझे रो और p में relation निकाल, तो मुझे p चाहिए, p क्या है, यहां से, 0,0 से इसकी क्या है, distance है, और distance का formula student क्या होता है, जहाँ पर x से वहाँ 0 रखे तो 0 आएगा, और 1 को इदर लाएगे, यह 12th class में फार्मला आता है, distance का formula, x कोफिशेंट का square upon s, और y कोफिशेंट का square upon b square, तो इसको हम सेंप्लिफाइगे रहेंगे, student, तो मैं थोड़ा साइस से लिखता हूँ इसको, तो यह p ना उसका LCM लेंगे है, अपन तो यह आएग पान, कितना हैगा, यह positive है, मैं मौड लगा रहे है, मैं बना positive value है, so यह आएगा, b square cos square t plus a square sin square t, है ना, और यह under root है, तो मैं बना power 1 by 2 लिख देता हूँ, और यह नीचे a square b square, अगर under root है, तो a b हो जाएगा, तो यह a b को मैं निकान लिख दिया, उपर लिख दिया, right, now, अ देखे, आप स्कूलटा करा, reciprocal किया, तो यह आएगा, a square sin square t plus b square cos square t power 1 by 2, अपन यह पर क्या हो गया, a b, now, अब आपको यहाँ पर p cube चाहिए, तो दोनों तरफ क्या करेंगे, आप, cube करेंगे, दोनों तरफ cube करेंगे, तो student क्या आएगा, यह p cube is equal to a square sin square t plus b square cos square t, और यह cube कर करेंगे, तो यह 3 by 2 आएगा, divided by a b power cube हो जाएगा, अब आपको यहाँ पर चाहिए, a square b square, तो यह काम करें, दोनों तरफ a square b square से क्या कर दें, multiply कर दें, तो student यहाँ पर इसकी जो value है, वो क्या आने चाहिए, रो आने चाहिए, तो हम वो ही करेंगे, तो यहाँ से क्या होगा देखेंगे, आप लोग, a square b square upon b cube, और student यहाँ पर a cube b cube आएगा, और यह square b square, तो नीचे क्या बजाएगा, a, तो यहाँ आएगा, a square sin square t, plus b square cos square t, power, 3 by 2, नीचे a b बचेगा, और हम जानते, student यह किसके बराब होता है, रो के बराबर होता है, तो इस तरह से इस पार्ट को ह क्या करते हैं, प्रू करते हैं, next, अब दूसरा और तीसरा पार्ट में आपको बताऊगा, अब student इसका थर्ड पार्ट देखिए, थर्ड पार्ट क्या करते हैं, यह इसका थर्ड पार्ट है, that is c पार्ट है, आपको प्रू करना है, क्या प्रू करना है, आपको प्रू करना ह यह मेरा और यह मेरा P point था क्या था A cos T, B sin T और यहाँ पर एक D point लेना पड़ेगा तो यह बोल रहा है यह जो CP है और यह क्या C D, यह क्या conjugate diameters है conjugate diameters का concept यह होता है, student जिनके बीच में 90 degree का क्या हो, angle हो, और अगर मैं इनको आधा कर दूँँ, तो यह हमारे होते हैं semi conjugate diameters, तो हमने क्या कर दिया, इसको आधा कर दिया, है ना, है ना, अब देखो यह A cos T और B sin T, अब student 90 degree पे, यह A cos T, B sin T, तो 90 degree पे cos क्या हो जाता है, अगर मैं 90 plus theta T करूँगा, तो यह आजाएगा minus का, A sin T हो जाएगा, और इधर आएगा यह आपके पास, 90 पे, B cos T हो जाएगा, ठीके, 90 पे क्या करेंगे, अरे यह T की जगर 90 plus T कर दिया, तो minus का sin T हो जाएगा, 90 plus T किया, तो यह cos T हो जाएगा, तो यह D coordinate आगे, अब आपको क्या करना है, आपको prove करना है CD, है ना, तो CD, यह C point का है student, 0,0 है, तो CD निकालेंगे अपन, तो 00 से इसकी distance, तो student क्या होता है, distance का formula, X1 minus X2 का whole square plus Y1 minus Y2 का whole square, तो student क्या होगा, X1 क्या 0, और minus करेंगे, तो 0 minus इसका करेंगे, तो यह A square sin square T हो जाएगा, और 0 minus इसका whole square करेंगे, तो 0 तो मतलब भी नहीं है, तो यह आजाएगा, B square cos square T, now, अब आपको यह prove करना है, like यह prove करना है, तो अपन यह लेके चलेंगे, और इसकी value लेके आएगे, और अगर इसकी value रो आ जाती, तो prove हो जाएगा, right, तो हम क्या करेंगे, इक सबस्वेले, CD is equal to, दोनों तरफ क्या करत क्या करेंगे, क्या करेंगे, A, B से divide करेंगे, तो मैंने इसको A, B से divide किया, तो जैसे A, B से divide किया, तो B square cos square T power, 3 by 2 divided by A, B, और student, यह हमारा पास क्या होता है, रो होता है, आपको पता है, यह हमारा क्या होता है, रो होता है, तो इससे हमारा सिधा-सिधा यह prove हो जाएगा, right, तो अब इसका थार्ड, आम आपको लास्ट पार्ट बताता हूं, कि लास्ट पार्ट को कैसे हम प्रूव करते हैं, तो इसका लास्ट पॉर्शन देखिए, आप लास्ट पॉर्शन में क्या है यहाँ पे, AB पावर 2 बाई 3, Rho 1 पावर 2 बाई 3, तो आपको यह प्रूव करना है, तो यह मैं बता दू, बहुत सिंपल सा क्रूशन है, देखिए, आप क्या करेंगे सबसुले, Radius of curvature at P point है ना, मतलब कौन सा point है, A cos T, B sin T, और इस फॉर्ट मैं आपको बता दू, जो हमने Radius of curvature निकाल दी, A cos T, B sin T, तो यह P point ही था, और इस स्पेस की Radius of curvature कितनी है, यह आई, तो यह हमारा क्या हुआ, Rho 1 हुआ, है ना, So, Rho 1 हमारे पास क्या होगा, Rho 1 is equal to आएगा आपके पास, A square sin square T, plus B square cos square T, power 3 by 2, upon A B, Now, अब क्या करेंगे हैं, वापिस हम निकालेंगे Radius of curvature at D point, तो D point पर Radius of curvature कितनी आएगी, A minus sin T, B cos T, तो इस टूटिन यहाँ पर फरक क्या पट रहा है, जहाँ पर cos से हमारा पर क्या रहा है, sin आ रहा है, और sin की ज़एगा क्या रहा है, cos की ज़एगा minus का sin आ रहा है, तो यह होगा A square cos square T, plus B square sin square T, power 3 by 2 upon A B, इस टूटिन में आपको बता दूँ, इस coordinate में क्या change हो रहा, cos की ज़एगा क्या रहा है, sin आ रहा है, तो यहाँ cos की ज़एगा हम क्या रहा है, और इस coordinate में क्या रहा है, sin की ज़एगा cos आ रहा है, 2 by 3 plus rho 2 power 2 by 3 is equal to AB power 2 by 3, इस rho 1 की power 2 by 3, यह rho 1 इसकी power 2 by 3, तो 2 by 3 से 3 by 2 क्या हो जाएगा, cancel तो यह आएगा, A square sin square T, plus B square cos square T, तो यह 3 by 2 से 2 by 3 तो cancel होगी, पर इस AB की उपर पापिस क्या लगेगी, power 2 by 3 power लगेगी, now plus मैं जगा नहीं, तो यहाँ लगे रहा हूँ, अब इसके उपर पाप इस 3 by 2, यह rho 2 power है, rho 2 की power क्यतने 3 by 2, 2 by 3 से 3 by 2 क्या हो जाएगा, cancel तो यह आजाएगा, A square cos square T, plus B square sin square T, upon AB power 2 by 3, यह bracket क्मान्द हो जाएगा, now AB power 2 by 3 common निकला, तो इस AB power 2 by 3 से 3 क्या हो जाएगा, cancel हो जाएगा, तो यह बचाएगा, A square sin square T, B square cos square T, now यह आजाएगा आपके पास, A square cos square T, plus B square sin square T, student, इन दोनों में सम A square common निकलेंगे, तो यह आएगा, sin square T, plus cos square T, और यहाँ से B square common निकलेंगे, तो cos square T, plus sin square T, और यहाँ से हमारे पास, इसकी वे लिए आएगी, A square plus B square, तो इस तरह से, इस question को में यह आपके क्या करते हैं, प्रूव करते हैं, तो एक last question ओर लोगा, फिर इस टो प्रूपी का मुएन निकलेंगे हैं, so last question ओर देखिए student, for the cycloid, x is equal to A theta plus sin theta, and y is equal to A, 1 minus cos theta तो आपको प्रूव करना है, rho is equal to 2A cos theta by 2, और इसे से आगे एक और question है, तो student देखिए, आप यह parametric coordinate का ओला question है, तो यह x dash निकलेगा, A theta का होगा, 1 और plus का cos theta होगा, then x double dash निकालेंगे इसका, तो यह आएगा, A और cos का होजाएगा, minus का sin theta, now y dash, इसका definition होगा, 0 और cos का होजाएगा, sin theta, now y double dash का होजाएगा, minus का A cos theta, now student हम जानते, radius of curvature का formula क्या होता है, x dash का square, y dash का square power, 3 by 2, x dash y double dash, minus y dash x double dash, so student यहाँ पे क्या करेंगे, इसका square करेंगे, तो यह आएगा, A square, 1 plus cos theta का whole square, now इसका square करेंगे, तो यह आएगा, A square, sin square theta, k power, 3 by 2, x dash y double dash, तो इसको से multiply करेंगे, तो minus का A square, cos theta, 1 plus cos theta minus, इसको से multiply करेंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, यह आपके पास हो रहा है, then, कितना है यह आप है, sin square, A square, sin square theta हाएगा, now student क्या करेंगे, इसको simplify करेंगे, तो rho is equal to, एक बार इसको definition किया न, तो cos का हो गया, then cos का, क्या होगा, 1 plus sin theta था था न, तो 1 plus cos theta हो गया, then इसका definition किया, तो minus का A sin theta, then cos का करेंगे, तो minus का plus का sin theta हो जाएगा, और sin का यह plus ही होता है, sorry है न, तो इसका square करेंगे, तो यह से multiply होगा, तो यह plus आएगा, and then यह से multiply होगा, प्लस आएगा, right, now, यह A square को बहार निकालेंगे, तो square है तो यह cube हो जाएगा, पावर 2 by 3, 3 by 2 cancel हो जाएगा, now, इसको simplify करेंगे, तो यह आएगा, 1 plus 2 cos theta plus cos square theta plus sin square theta, power 3 by 2, और यहां से भी हम A square common निकालेंगे, तो student यह cos अंदर multiply होगा, तो cos theta plus cos square theta plus sin square theta आएगा, now, यह cos square plus sin square कितना हो रहा है student हमारे पास, पहले बाद तो मैं A cancel करूँ होगा, तो यह 1 हो रहा है और यह 1 और यह 1 2 होगा, तो इसको लिए आएगी 2 plus 2 cos theta power 3 by 2, और यहां से इसको लिए 1 होती है, तो यह हो जाएगा, हमारे पास 1 plus cos theta, now, 2 को common निकालेंगे student तो यह आएगा, 2 root 2 है 1 plus cos theta power 3 by 2, और 1 plus cos theta, now, यह 1.5 power है, that is 3 by 2 power है, और 1 power है, तो एक power cancel हो जाएगी, तो आपके पास यहां से इसको लिए होगी, 2 root 2 है 1 plus cos theta power 1 by 2, now, 1 plus cos theta का जो formula होता है student, वो कितना होता है, 2 cos square theta by 2, हाना भी फार्मला होता है, now, यह by 2 से cancel हो जाएगा, अगर रूट 2 हो जाएगा, तो यह आएगा, 4a cos theta by 2, तो यह हमारा value आएगा, अब यह जो अगला पार्ट यह क्या बोल रहा है, कि अगर यह जो, यह तो हमने निकाल लिया, अब next question, अगर exam में question इस तरह से पूछ लिया जाए, कि the point on the, the tangent at the point A and B on the cycle, these and these are at the right angle, तो यह cycle is right angle पे, rho 1 और rho 2 radius of curvature है, तो आपको यह प्रूव करना है, तो student, यह rate और radius of curvature 2 है, है ना, तो एक radius of curvature क्या हो जाएगी, तो हम दो point ले लेते हैं, तो radius of curvature at P point है ना, तो इसको हम माल लेते हैं, rho 1, तो यह कितना आएगा हमारे पास, 4a cos theta by 2, now radius of curvature at Q point, Q point क्या है, right angle पे हैं, तो right angle पे इसको rho 2 ले लेते हैं, तो right angle पे student क्या फर्क पड़ेगा, जहां पर theta महां कितना आजाएगा, pi by 2 plus theta by 2 हो जाएगा, तो pi by 2 पे क्या हो जाएगा, cos किस में change हो जाता है, sine में हो जाता है, तो यह आजाएगा, minus का sine theta by 2 पर हम जानते, radius हो कर वेचे हमेशा क्या होती है, positive होती है, तो यह तो हमारा rho 1 हो गया, यह हमारा rho 2 हो गया, इन दोनों की value टाग यहां रखेंगे, तो यह LHS ले ले लिते हैं student, तो यह rho 1 square plus rho 2 square, तो इसका square करेंगे दिया आएगा, 16 cos square theta plus theta by 2, और इसका भी square करेंगे दिया आएगा, 16 A square sin square theta by 2, student हमने 16 को common ले लिया, A square, sorry, तो 16 A square common ले लिया, तो यह आएगा, sin square theta by 2 plus cos square theta by 2, और इसकी value किसके बाराब होती है, 1 के बाराब होती है, यहां से इसका answer यह आएगा, तो इस तरह से discussion को हम पूरू करेंगे, so students, मुझे लगता है, मेरी जो वीडियोस हैं, आपको really help कर रहे होंगे, अगर प्लीज अगर आपको help कर रहे हैं, तो मेरे चैनल को subscribe करें, notification bell को press करें, और भी friends को share करें, और comment ज़रूर करें, और like तो बनता ही है, like करें, so that की मुझे आगे, और भी अच्छे content आपके साथ मैं लिखें हूँ, thank you so much for watching my videos, thank you.